Hey everyone, welcome to IFAS। तो डियर एस्पायरेंट, आप लोगों की बहुत टाइम से क्वेरीज आ रही थी और कमेंट आ रहे थे हमें, सर हमें मोस्ट Important topics की लिस्ट बताइए जो कि टारगेट करे GAT-B को, यानी कि GAT-B की exam 2024 वाली को। तो आपकी क्वेरीज को आज रिजॉल्व करता हूँ। मैं आज लेकर आया हूँ आपके लिए most important topics of GAT-B which will target, which will help you to qualify GAT-B 2024। ठीक है, और वो कब होने वाली है? वो ट्वेंटी अप्रैल को होने वाली है। तो याद रखिए ये टॉपिक्स जो मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ से डेफिनेटली GAT-B में क्वेश्चन बनते हैं। और ये मैं किस बेसिस पे बता रहा हूँ तो मैं आपको पहले ही बता दूँ कि ये हमारा पेपर एनालिसिस है जो कि आपको हमारी वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। हमारे पास पेपर एनालिसिस है, उस बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ प्रीवियस ईयर्स के, ठीक है, बहुत पहले टाइम से जो पेपर एनालिसिस है, जिस टाइप GAT-B जिस टॉपिक्स पर फोकस करती है, जिन यूनिट्स पर फोकस करती है, मैं आज वो आपके सामने लेकर आया हूँ, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ध्यान रखना ये लिस्ट में से कंफर्म क्वेश्चंस आते हैं तभी मोस्ट Important topics के में ये शामिल हुए हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करें बायोकेमिस्ट्री से, यूनिट बायोकेमिस्ट्री से हम बात करेंगे तो बायोकेमिस्ट्री के अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, तो structure of atom, molecule, bonds, interactions and their interactions, acid, pH, buffer and solution, amino acids, proteins, carbohydrates, nucleotides and nucleic acids, enzymes, metabolism. तो यहाँ से ये टॉपिक्स जो आपके सामने मेंशन है, यहाँ पर मेरे पीछे दिखाई भी दे रहे होंगे, ये इंपॉर्टेंट है। अब आप बोलोगे सर आप तो पूरी बायोकेमिस्ट्री ले आए, तो याद रखिए GAT-B में बायोकेमिस्ट्री का पोर्शन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए मुझे ये लेकर आने की ज़रूरत पड़ी, ठीक है। देखो ज़रा, मैं आपको इसकी इंपॉर्टेंस भी बता देता हूँ, यहाँ पर ही मेंशन है। 27 क्वेश्चन पूछे गए थे 2023 में GAT-B में, सिर्फ बायोकेमिस्ट्री से। 16 क्वेश्चन पूछे गए थे GAT-B में 2022 में बायोकेमिस्ट्री से। 28 क्वेश्चन पूछे गए थे 2021 में GAT-B में, ठीक है, सिर्फ बायोकेमिस्ट्री से। 30 क्वेश्चन पूछे गए थे, कितने? 30 क्वेश्चन पूछे गए थे अकेली इसी यूनिट से बायोकेमिस्ट्री की, ठीक है, 2020 में। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि इसमें से लाए गए हर एक पॉइंट, हर एक यूनिट्स के, इस यूनिट्स में से जो जो टॉपिक है वो सारे इंपॉर्टेंट्स हैं, तो उनके लिए लाया हूँ। बस बहुत मुश्किल से मैंने कुछ ही टॉपिक इसके छोड़े हैं, बाकी सारे लेकर आने की ज़रूरत पड़ी क्योंकि आपको पता है ये इंपॉर्टेंस मैंने आपको बता दी। बाकी यूनिट देखते हैं। सेल बायोलॉजी से आप सेल ऑर्गेनेली पूछा जाता है मेनली, जीनोम ऑर्गेनाइजेशन आप देख सकते हैं, पढ़ लीजिएगा। सेल साइकिल से भी क्वेश्चंस आते हैं। वही हम बात करें मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में मोस्ट Important topics जो टारगेट करते हो GAT-B 2024 को, जो कि 20 अप्रैल को होने वाली है। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी से हम बात करें तो replication, translation, lac operon, tryptophan operon and their gene regulation, right. चलिए अब इम्यूनोलॉजी में हम मोस्ट Important topics की लिस्ट में देखें तो याद रखिएगा cell and organs of immune system से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एंटीबॉडी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वैक्सीन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हाइपर सेंसिटिविटी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
अब हम बात करें एनिमल फिजियोलॉजी के, तो आप एनिमल फिजियोलॉजी से कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एंडोक्राइनोलॉजी एंड रिप्रोडक्टिव पार्ट से, यानी कि जहां हार्मोनल की बात की जाए और रिप्रोडक्शन की बात की जाए वहां से क्वेश्चन आए हैं। एनिमल फिजियोलॉजी में मेनली टारगेट वही करता है। वही हम बात करें अब जेनेटिक्स यूनिट की, तो जेनेटिक्स में कौन कौन से हैं, मेंडेलियन जेनेटिक्स से क्वेश्चन आते हैं, ह्यूमन जेनेटिक डिसऑर्डर जो होते हैं वहाँ से क्वेश्चन बनते हैं GAT-B के अंदर, और वही मॉलिक्यूलर मार्कर से भी क्वेश्चंस बनते हैं GAT-B के अंदर। याद रखिए ये क्वेश्चंस को हमने पॉइंट आउट किया है प्रीवियस ईयर्स के पेपर के बेसिस पे भी, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन बने और वो किस टॉपिक्स से बेस्ड थे वो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, ठीक है। अब आप इन टॉपिक्स को मैं ईजिली देख सकते हो क्योंकि मैंने आपको यूनिट का नाम बता दिया है, genetics, animal physiology, immunology, biochemistry, ये सब। माइक्रोबायोलॉजी की बात करें तो माइक्रोबायोलॉजी में कहाँ से मेनली क्वेश्चन बनते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन इन पांचों टॉपिक के अलावा भी मैक्सिमम क्वेश्चन वायरसेस से बनते हैं, है ना, एंड अदर असेलुलर एजेंट से बनते हैं, जैसे कि prions, viroids, virusoids and viral infection. ये पूरे टॉपिक से यहाँ पर 28 क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। इस पूरे उससे 28 क्वेश्चन पूछे गए हैं चार सालों में, 2020, 21 में, 22 में, 23 में, ठीक है। तो यहाँ पर तीन चार सालों में 28 क्वेश्चन सिर्फ इसी टॉपिक से आए हैं, ठीक है। तो कभी 9 आए हैं, 9 आए हैं, कभी 8 आए हैं, कभी 7 आए हैं, कभी 9 आए हैं, बट ठीक है। तुम देखिए इसकी इंपॉर्टेंस, किसी एक ही टॉपिक से नौ नौ क्वेश्चन आ रहे हैं GAT-B के अंदर, तो ध्यान रखिए, थोड़ा सा फोकस होके। माइक्रोबियल ग्रोथ से क्वेश्चंस आते हैं, एंटीबायोटिक से क्वेश्चंस आते हैं, फर्मेंटेशन से क्वेश्चन आते हैं और अप्लाइड एंड इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये सारे टॉपिक्स की लिस्ट है और भी आगे हम देखने वाले हैं। टेक्निक यूनिट में बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एनिमल टिश्यू कल्चर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्लांट टिश्यू कल्चर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की जो टेक्निक्स होती है वहाँ से क्वेश्चन आते हैं, बायोइन्फॉर्मेटिक्स एंड बेसिक टेक्निक्स से कुछ क्वेश्चन आते हैं, recombinant DNA and genetic analysis से क्वेश्चन आते हैं, एग्रोबैक्टीरियम मीडिएटेड जीन ट्रांसफर से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये भी है एक mass spectrometric and spectroscopic technique से आते हैं और एक आता है इलेक्ट्रोफोरेटिक टेक्निक से क्वेश्चंस। तो ये ये मैंने आपके बहुत यूनिट में भी मैं आपके लिए टॉपिक्स निकल कर लेकर आया हूँ और ये टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है तभी आपके सामने मेंशन हो रहे हैं, राइट। और GAT-B की 2024 की है ना रिकॉर्डेड कोर्स आप यदि तैयारी करना चाहते हो तो हमारे पास अवेलेबल है, वहाँ से देख सकते हो। टू मंथ की, क्योंकि 20 अप्रैल को आपका एग्जाम है तो टू मंथ के लिए रिकॉर्डेड कोर्स अवेलेबल है टू ट्रिपल नाइन में। वही टेस्ट सीरीज आप लगाना चाहते हैं क्योंकि आपने रिवाइज कर रहे होंगे अभी, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है क्वेश्चन प्रैक्टिस, और क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए टेस्ट सीरीज की रिक्वायरमेंट होती है और टेस्ट सीरीज हमारे पास अवेलेबल है एट जस्ट रुपीज़ सिक्स नाइन नाइन।
वही लेक्चर सीरीज़ की हम बात करें तो लेक्चर सीरीज़ का मतलब है कोई एक स्पेसिफिक यूनिट आपको खरीदनी, पूरा कोर्स नहीं खरीदना, तो स्पेसिफिक लेक्चर सीरीज़ भी हमारे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ में अवेलेबल है आपके लिए। ध्यान रखिए, हमारी वेबसाइट को विजिट करिए I F S online dot com पर और वहाँ जाके आप इनरोल कर सकते हो। अब अभी तक तो मैंने जो लिस्ट बताई है वो बायोलॉजिकल पोर्शन की मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ना ऑफ GAT-B 2024, राइट, वो उसमें से बायोलॉजिक पोर्शन की मैंने बताई। अब आपके GAT-B में क्या आता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स भी पूछा जाता है, तो मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट लेकर आया हूँ मैं आपके लिए। पहले हम बात करें मैथमेटिक्स की GAT-B के लिए, तो most important topics of mathematics portion, तो वो क्या है, प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कहाँ से? प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, स्टेटिस्टिक्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सेट्स, रिलेशन एंड फंक्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जनरल एप्टीट्यूड से बहुत क्वेश्चन आते हैं, है ना। वो क्योंकि अब जनरल एप्टीट्यूड आपको लगेगा मैथ बोलते हैं तो वहीं पे रखा गया है, ईजी मैथ्स जो होता है जनरल एप्टीट्यूड जहाँ पर रीजनिंग और ये सब आते हैं उसी से, क्योंकि इसमें से भी मैथमेटिकल पोर्शन में मैक्सिमम क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड से पूछे गए हैं। तो ध्यान रखिए थोड़ा सा आप ये मैथमेटिकल पोर्शन, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो बायोटेक्नोलॉजी के उनका मैथमेटिक्स पोर्शन कवर नहीं हो पाता, डिफिकल्ट पड़ता है, तो उनके लिए भी मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट में लेकर आ चुका हूँ। आगे देखिए, अब हम बात करेंगे most important topics of physics portion which will target GAT-B 2024, which will be held on 20th April। ठीक है, देखिए ज़रा, इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड इलेक्ट्रिसिटी यहाँ से आता है, ई एम वेव यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, solid state and property of solid and fluids यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, लॉ ऑफ मोशन यानी कि लॉज ऑफ मोशन से क्वेश्चन आते हैं, थर्मोडाइनेमिक्स एंड कैटेजी से क्वेश्चन आते हैं, राइट। ये तो लिस्ट हुई फिजिक्स की। अब आती है केमिस्ट्री की बारी, तो most important topics of GAT-B है ना, केमिस्ट्री पोर्शन ये रहे आपके सामने, chemical kinetics first, solution and colligative properties second, general aptitude test for biotechnology है ना, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है जो आपको डेफिनेटली कवर करना चाहिए टू क्वालिफाई GAT-B 2024, याद रखिए। तो ये सब वो टॉपिक्स की लिस्ट है। Fundamental of physical chemistry, GOC, general organic chemistry and aromaticity, polymer chemistry, यहाँ यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो डेफिनेटली इन इन टॉपिक को तो करके जाइए फटाफट, ठीक है। और वही मैं आपको बता दूं, IIT JAM का और GAT-B का हमारा जो 2025 है, क्योंकि 2024 वाले बच्चे अटेंड कर चुके हैं, 2025 के लिए हम लोग बैच लॉन्च कर रहे हैं, वो भी नाइनटीन्थ फेब को होने वाला है। तो कृपया प्लीज़ अपने जूनियर्स को ज़रूर बता दें, क्योंकि वो लोग बाद में आते हैं और फिर बाद में यानी कि 6 मंथ का कोर्स जब हम निकालेंगे तब आएंगे, तो तब दिक्कतें आती हैं उनको कवर अप करने के लिए। इसलिए बेस्ट होता है कि अभी से आप ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। नाइनटीन्थ फेब को हमारा बैच लॉन्च हो रहा है, जिसके अंदर आपको क्या-क्या मिलता है, लाइव लेक्चर्स मिलता है, रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलते हैं, यूनिट टेस्ट मिलते हैं, मॉक टेस्ट मिलते हैं, डेली प्रैक्टिस पेपर्स मिलते हैं, ये सारी चीज़ें एक ही जगह पे, राइट, वो भी हमारी वेबसाइट पर आपको अवेलेबल रहेगी। तो याद रखिए, अपने जूनियर्स को ज़रूर बता दीजिए, क्योंकि आप लोग तो क्वालिफाई कर लेंगे, बट डेफिनेटली आपके कॉलेजेस में जो आपके जूनियर्स हैं फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में जो हैं उनको ज़रूर बता दीजिए कि एक्सक्लूसिव लाइव लॉन्च हो रहा है बैच का हमारा, IIT JAM 2025 को टारगेट करेगा और GAT-B 2025 को टारगेट करेगा, राइट। नाइनटीन फेब याद रखिएगा, नाइनटीन फेब से स्टार्ट हो रहा है। वही CUET PG की आप तैयारी कर रहे हो तो हमारे पास सब रिकॉर्डेड कोर्स, टेस्ट सीरीज़ और लेक्चर सीरीज़ हर एक चीज़ अवेलेबल है स्वेट की भी, राइट। और बाकी चीज़ों के लिए पेपर पैटर्न, एग्जाम एनालिसिस जो है, पेपर एनालिसिस क्या है, कट ऑफ क्या है GAT-B का, है ना, previous year questions, teachers hand out, practice questions और ये सारी स्ट्रेटेजीज क्या होंगी, ये सब के लिए आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप हमारी वेबसाइट I F S online dot com भी विजिट कर सकते हो, जहाँ पर आपको डेफिनेटली फ़ायदा ही होगा। और ये हमारा रिजल्ट है, है ना, क्योंकि हम रिजल्ट ओरिएंटेड कोचिंग इंस्टीट्यूट है, तो मैं आपको बता दूं रिजल्ट ओरिएंटेड है। हमारे पास मोर देन 1000 GAT-B के सिलेक्शन है लास्ट ईयर के ही। वही मैं बता दूं IIT JAM के टॉपर्स भी बहुत ज़्यादा है हमारे पास, गेट टॉपर्स हैं, CUET PG के टॉपर्स हैं। तो याद रखिए रिजल्ट ओरिएंटेड इंस्टीट्यूट पर ट्रस्ट कीजिए, ठीक है। और thank you from my end. Most important topics की लिस्ट मैं पेपर एनालिसिस के बेसिस पे लेकर आया हूँ, ऐसे ही नहीं दिया जाता मोस्ट important topics. आप भी देखोगे जो टॉपिक्स मैंने बताया उनसे पहले बहुत बार मल्टीपल टाइम्स बार बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस आठ नौ ऐसे करके पूछे गए हैं एक ही टॉपिक से, इसलिए मैं आपके सामने लिस्ट लेकर आया हूँ। Till then bye bye, take care and happy learning guys.